यह कहानी है एक ऐसे डॉक्टर राम की, जो बहुत ही फेमस थे, जिनका बहुत ही अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड था। उन्होंने बहुत सारे मरीजों को ठीक किया था और कई सफल ऑपरेशन किए थे। वे बहुत ही दयालु और हमेशा मदद करने के लिए तैयार रहते थे। एक दिन रात के दो बजे एक इमरजेंसी सिचुएशन आ गई। डॉक्टर राम अपने घर पे सो रहे थे, पर स्टाफ ने उन्हें तुरंत बताया कि एक मदन नाम का आदमी बहुत ही गंभीर सिचुएशन में है और जल्दी ही इलाज नहीं हुआ तो कभी भी सांसें बंद हो सकती है। डॉक्टर राम जल्दी से हॉस्पिटल गए और जैसे ही वह हॉस्पिटल पहुंचे, मदन की पत्नी और उनकी छह बच्चियां खड़ी थीं। वह डॉक्टर को घेर लेती है और पूछती है, डॉक्टर साहब, मेरे पिताजी ठीक तो हो जाएंगे ना? डॉक्टर साहब ये सुनकर मदन का ऑपरेशन करने इमरजेंसी रूम में चले जाते हैं। डॉक्टर राम अब इमरजेंसी रूम से बाहर आते हैं और सामने उन्हें मदन की पत्नी खड़ी हुई मिलती है। डॉक्टर राम मायूस से चेहरे से बोलते हैं कि हम मदन को नहीं बचा सके। अब मदन की पत्नी डॉक्टर राम को अपने पति की मौत का जिम्मेदार बताते हुए बोलती है, अब हमारा घर कैसे चलेगा और बच्चियों की पढ़ाई और शादी कैसे होगी? इन सब के जिम्मेदार आप हैं डॉक्टर, जो पहले तो लेट आए और ऑपरेशन भी ठीक से नहीं किया। यह सुनकर डॉक्टर हॉस्पिटल से निकल जाते हैं और बहुत ही बुरा फील करते हुए अपने आप को मदन की मौत का जिम्मेदार मानने लगते हैं। अब उनको यह बात अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। अब डॉक्टर राम ने अपनी जान लेने का फैसला किया। उसने सोचा वह एक अच्छा डॉक्टर नहीं है और लोगों की मौत उसके कारण हो जाती है। जैसे ही डॉक्टर राम अपनी जान लेने की कोशिश करते हैं, उन्हें यमराज के दर्शन होते हैं। यमराज जी बोलते हैं, राम, आप ये क्या कर रहे हैं? जो इंसान इतने लोगों का मसीहा बन चुका है, इतने लोगों की जिंदगी बचाई है, और डॉक्टर तो खुद ईश्वर का रूप होते हैं जो हमेशा दूसरे की जिंदगी को एक नया जन्म देते हैं। मदन की मौत का जिम्मेदार खुद को मत मानो, तुमने तो पूरी कोशिश की मदन को बचाने की। ईश्वर ने मदन की बच्चियों के फ्यूचर में कुछ अच्छा ही लिखा होगा, तो तुम घर जाओ और ऐसे ही अच्छे काम करते रहो। अब कुछ दिन बाद हॉस्पिटल में एक बहुत ही अमीर औरत तीन बच्चियों के साथ आती है। ये वही मदन की बच्चियां थीं। अमीर औरत के पीठ में बहुत जोर से दर्द था, उसके लिए दवाइयां लेने आई थीं। डॉक्टर राम ने पूछा, ये बच्चियां आपके साथ क्या कर रही हैं? औरत मुस्कुरा के बोलती है, ये मेरे काम करने वाली बाई की बच्चियां हैं जिनको मैंने गोद ले लिया है, क्योंकि मेरा कोई बच्चा नहीं है और कुछ दिन पहले ही इनके पिताजी की मृत्यु हो चुकी है, तो मैंने उनकी पढ़ाई और परवरिश करने का फैसला लिया है।
अब अब डॉक्टर राम को बहुत ही अच्छा फील होता है और जिस वजन तले वह जी रहे थे, अब वह मदन की मृत्यु का बोझ थोड़ा कम होता है। डॉक्टर राम ने यमराज का धन्यवाद दिया कि उन्होंने राम को सही मार्ग दिखाया। किसी ने सही कहा है कि जिंदगी में ऐसी सिचुएशन आती है जब हमको लगता है कि अब सब कुछ खत्म हो गया है, पर हमको सब कुछ ईश्वर पर छोड़ देना चाहिए और हमेशा पॉजिटिव फीलिंग से जिंदगी को जीना चाहिए। आशा करती हूँ कि आपको हमारा काम अच्छा लग रहा होगा। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे ही कहानी आपके लिए लाते रहे और आपके सोचने का नज़रिया बदल सके, तो हमको फॉलो कीजिए। जय हिंद, जय भारत।